Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं पंचतंत्र की कहानियां, जिसमें आज की कहानी है शेर और चूहा। पंचतंत्र की कहानियां, शेर और चूहा।
एक बार एक शेर अपनी गुफा के बाहर सो रहा था। एक छोटा चूहा जो पास में ही रहता था, वह शेर के खर्राटों से परेशान हो रहा था। चूहे ने शेर की पीठ पर कूदना शुरू कर दिया। शेर की नींद खराब हो गई और वह उठ गया। उसने चूहे को पकड़ लिया और गुस्से में चिल्लाया, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी नींद खराब करने की? जो मेरी नींद खराब करता है उसे मौत मिलती है। अब मैं तुम्हें मार कर खा जाऊंगा। चूहा बहुत डर गया और शेर के आगे गिड़गिड़ाते हुए कहने लगा, महाराज कृपया मुझे मत खाइए, मुझे जाने दीजिए। मैं वादा करता हूँ कि एक दिन मैं आपके एहसान का बदला जरूर उतारूंगा। शेर ने छोटे से चूहे की तरफ देखा और जोर से हंसा, तुम मेरे एहसान का बदला उतारोगे, क्या बात है। उसने हंसते हुए कहा, लेकिन तुमने मुझे हंसाया है, इसलिए मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। शेर ने चूहे को जाने दिया। धन्यवाद महाराज, चूहे ने दबी हुई आवाज में कहा और भाग गया। एक दिन शेर शिकारियों के जाल में फंसा गया फंस गया।
फंस गया।
शेर ने बहुत
संघर्ष।
संघर्ष किया, लेकिन अपने आप को आज़ाद नहीं करवा पाया। वह खुद को आज़ाद कराने के लिए बहुत तेज गुर्राया। चूहे ने शेर की आवाज़ सुन ली। चूहा शेर की आवाज़ की तरफ भागा और शेर के शिकार शिकारी के जाल में फंसा हुआ पाया। चूहे ने कहा, मैं अभी आपको आज़ाद करा करा देता हूँ।
और।
समय खराब किए। चूहे ने जाल को कुतरना शुरू कर दिया। जल्दी ही शेर आज़ाद हो गया। शेर ने विनम्रता से कहा, अब से तुम मेरे मित्र हो। शिक्षा हमें किसी को छोटा और कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। धन्यवाद।